नमस्कार, INDIA FIRST के एस्ट्रोलॉजी फर्स्ट में आपका स्वागत है। मैं हूँ पंडित विनोद गौतम, ज्योतिष मठ संस्थान भोपाल से। होलिका का पर्व पंच दिवसीय होलिकोत्सव, होलिका दहन, धुड़ेली, भाई दूज और रंग पंचमी इत्यादि के जो पंच दिवसीय पाँच दिन तक चलने वाला ये रंगोत्सव का पर्व है, ये होलिका दहन के पश्चात ही प्रारंभ हो जाता है। होलिका दहन के लिए प्रदोष काल अर्थात होलिका दहन रात्रि में ही करना चाहिए, सूर्यास्त के बाद। होलिका दहन पूर्णिमा के दिन किया जाता है, पूर्णिमा तिथि पर। इस बार पूर्णिमा तिथि दो दिन रहेगी। एक दिन तारीख 17 मार्च को व्रत की पूर्णिमा रहेगी और उसी दिन रात्रि में होलिका दहन होगा। और 18 मार्च को प्रातः से स्नान दान की पूर्णिमा रहेगी। ऐसे में उस दिन धुड़ेली का त्योहार मनाया जाएगा। जैसे ही पूर्णिमा तिथि 17 तारीख को प्रारंभ होती है, वैसे ही भद्रा अर्थात पंचांग में वृष्टि काल तिथि का आधा समय भद्रा। शास्त्रों में भद्रा के लिए कहा गया है कि भद्रायाम न कर्तव्य फाल्गुनी श्रावणी तथा। फाल्गुनी अर्थात होली का उत्सव, होली का जो जलाने का जो है वह, और श्रावणी अर्थात रक्षाबंधन का कर्म नहीं करना चाहिए। और ये दोनों त्योहार पूर्णिमा के दिन ही आते हैं। ऐसे में हमारे ऋषियों मुनियों ने एक व्यवस्था दी है कि भद्रा का सम्मुख काल छोड़कर के और पुच्छ काल में अर्थात अंतिम समय पर भद्रा के सम्मुख काल को छोड़कर अंतिम समय भद्रा के कोई भी कार्य कर लेना चाहिए, अति आवश्यक एवं विशेष परिस्थितियों में। अब इस बार देखा जाए तो 17 तारीख को भद्रा का प्रारंभ दिन में ही शुरू हो गया है। दिन में जैसे ही तिथि आई और भद्रा प्रारंभ हो गया, 1 बजे से भद्रा प्रारंभ हो जाएगी दिन में, रात्रि में 12 बजे तक चलेगी। ऐसे में देखा जाए तो कई जगह जो बड़ी समितियाँ हैं, कॉलोनियाँ हैं, उनमें जो होलिका दहन होगा वो भद्रा के पश्चात होने का जो शास्त्र सम्मत मत दिया गया है, अर्थात 1 बजे तक भद्रा रहेगी, तो इस बार होली 1 बजे के बाद ही जलेगी। शास्त्रों में जो ऋषियों मुनियों ने व्यवस्थाएँ दी हैं उसके अनुसार भद्रा का पुच्छ काल 8 बजे के आसपास भी रहेगा।
तो जैसे ही आठ बजे के आसपास पुच्छकाल का समय आता है, उस समय पर जो छोटी छोटी होलिकाएँ हैं, कॉलोनियों की, परिवारों की या अन्य पूजन पद्धति इत्यादि हमको कर लेना चाहिए। उसका एक विशेष कारण होता है कि इस पूजन पद्धति में सभी लोग घर के सदस्य शामिल हो जाते हैं। अन्यथा एक बजे के बाद जलने वाली होली जो भद्रा है, उसमें हमारे बच्चे सम्मिलित नहीं हो पाते हैं, सो जाते हैं या अन्य किसी स्थिति में कहीं ना कहीं मतलब वो वंचित हो जाते हैं। भद्रा के लिए किसी भी प्रकार का कोई जो विष्टीकरण है वो पुच्छ काल में प्रभावहीन हो जाता है। अब बात करते हैं पूजा पद्धति की। होलिका हिरण्यकश्यप और हिरण्याक्ष की बहन थी, राक्षसी कुल की थी और राक्षसी प्रवृत्ति की थी। ऐसे में जगह जगह हम देखते हैं कि जो परिवारजन हैं वो होलिका माता की जय इत्यादि के नारे लगाते हैं और होलिका की पूजा करते हैं। शास्त्रों के अनुसार अगर हम किसी राक्षसी प्रवृत्ति की पूजा करेंगे तो हमारे अंदर जो प्रवृत्तियां जागृत होंगी वो राक्षसी प्रवृत्ति की ही होंगी। अर्थात हमें इस दिन भक्त प्रहलाद की पूजा करनी चाहिए, अग्निदेव की पूजा करनी चाहिए, क्योंकि इस दिन भक्ति की शक्ति का विजय पर्व है। ये ये भक्त प्रहलाद की जो भक्ति थी उसकी विजय प्राप्त हुई थी इस दिन, और सब जगह ये व्याप्त हो गया था कि भक्ति ही श्रेष्ठ है। होलिका की पूजा के लिए घर में ही हमको सभी प्रकार से देखा जाए तो जो होलिका पिंड है, अग्नि के लिए समर्पित जो लकड़ियां हैं, वहां पर हमको विधिवत उनको जमा देना चाहिए ताकि वो गिरे ना, और स्थित उस होलिका के स्वरूप को, क्योंकि कई जगह होलिका का स्वरूप नहीं होता है, मूर्तियां नहीं होती हैं, तो उन लकड़ी के जो पिंड हैं उन्हीं को होलिका का स्वरूप माना जाता है। खरपतवार इत्यादि जो जगह जगह के कूड़े कचड़े के ढेर हैं, उससे उत्पन्न होने वाली अग्नि का जो स्वरूप है वो होलिका का होता है। इसलिए हमको उस होलिका जो राक्षसनी प्रवृत्ति है उसकी पूजा नहीं करनी चाहिए। वहां पर हमको भक्त प्रहलाद का स्मरण करनी चाहिए और अग्निदेव की पूजा करनी चाहिए। अब अग्निदेव में हमारे घर में किसी भी प्रकार की कोई नेगेटिव एनर्जी है उसको सकारात्मक ऊर्जा में बदलने के लिए हमारी जो नकारात्मक ऊर्जा है वो निकल जाए। तो आप देखते हैं पुराने समय से ही राई, नमक इत्यादि सर के ऊपर से माताएँ घुमा करके अपने बच्चों को नजर बचाने से लेकर के अन्य प्रकार के कई प्रकार के दोष, रोग, हीरा, पीड़ा इत्यादि होलिका में विसर्जन कर देती थी। और साल भर पूरे समय पर देखा जाए तो घर के सभी लोग स्वस्थ होते थे। होलिका में नए जो हमारा जो नवाचार होता है वो ये होता है कि होलिका के समय पर जो हमारा नवान्न आता है, गेहूँ इत्यादि की बॉल, बाली इत्यादि जो होती हैं, वो हम उनको एक कंडे के साकिल्य से भूंजते हैं, उनको भुनते हैं और उसको प्रसाद के रूप में सब जगह उल्लास के साथ में बांटते हैं। साथ ही नवान्न और नवाग्नि अर्थात होल-, होलिका के प्रकट की हुई जो नवाग्नि है उसको हम घर में लाते हैं। कहते हैं कि घर में एक नई ऊर्जा का संचार होता है। नवाग्नि के माध्यम से हमारी जो पाचन क्रिया है या हमारे अंदर बनने, हमारे घर के अंदर बनने वाला जो अग्नि से संबंधित जो कार्य है या भोजन है, वो नवाग्न अग्नि आपके घर में आ जाने से आपको पूरी तरह से पुष्टि वर्धनम होगी। ऐसे में घर में नवाग्नि, नवान्न इत्यादि हम रख लेते हैं, सभी को प्रसाद में देते हैं और जैसे ही होलिका की राख ठंडी हो जाती है, सर्वप्रथम उस राख से अपने कुल देवताओं को, अपने पितृ देवताओं को स्मरण करते हुए हम सभी इष्ट देवता और अपने भाई बंधुओं के साथ में मिलकर के होली खेलते हैं। उसे धुड़ेली कहते हैं। धूल से मिली हुई अर्थात जो होलिका की राख जगह जगह पर बिखरी हुई है, उससे निकलने वाली जो राख है उससे शुरुआत होती है। इसके बाद अनेक प्रकार के रंगों का त्योहार, रंग गुलाल इत्यादि तरह तरह से होलिका अपने लोक कुल रीति के अनुसार मनाई जाती है। जगह जगह जैसे वृंदावन इत्यादि में अलग प्रकार से फूलों की होली, लठमार होली, रंग की होली इत्यादि कई प्रकार से अपने स्थिति परिस्थिति के अनुसार और देश काल के अनुसार ये सब कार्य होते हैं। होलिका पाँच दिवसीय देखा जाए तो ये होली का हमारा जो त्योहार है वो पंच दिवसीय रंगोत्सव का त्योहार है। ये पाँच दिन पूरी तरह से सभी को जोड़ के रखता है। और देखा जाए तो इस पर्व के माध्यम से, इस त्योहार के माध्यम से सभी लोग उल्लासित हो जाते हैं। टीसू के फूल इत्यादि जो केसरिया रंग है वो सभी में चढ़ जाता है और वह साल भर आपको सुख शांति और समृद्धि देता है।
इसी प्रकार की रोचक जानकारियों के साथ हम समय-समय पर उपस्थित होते रहेंगे। होली की शुभकामनाएं आपको सभी को। परिवार सहित आप होली मनाएं। आपके लिए यह होली सुख, शांति और समृद्धिदायक हो। इसी शुभकामनाओं के साथ देखते रहिए INDIAFIRSTNEWS। नमस्कार।